Hi guys, welcome back to our YouTube channel and welcome to my new video. आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं bank nifty के ऊपर नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन के लिए हमारे क्या व्यूज रहेंगे, सपोर्ट रेजिस्टेंस लेवल क्या रहेगा, आज क्या क्या हुआ है मार्केट में और आगे आने वाले सेशंस में और क्या क्या हो सकता है, इन सब के ऊपर आज हम लोग इस वीडियो में डिस्कशन करने वाले हैं। तो जो भी लोग इस वीडियो को फर्स्ट टाइम देख रहे हैं और इस चैनल के ऊपर अभी नए आए हैं, उन लोगों को मैं बताना चाहूंगी, मैं इस चैनल पे निफ्टी bank nifty के ऊपर वीडियो रेगुलरली अपलोड करती हूँ और शेयर मार्केट के रिलेटेड सारी न्यूज़, सारी अपडेट आपको मेरे चैनल के ऊपर मिल जाएगी। तो अगर आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लो और बेल नोटिफिकेशन को प्रेस कर दो ताकि आगे आने वाले वीडियोस की जानकारी आपको सही से आती जाए। एक और इम्पॉर्टेंट बात यहाँ पे मुझे आपको बतानी है कि अगर आप निफ्टी bank nifty इंडेक्स के ऑप्शंस में ट्रेड करना चाहते हो और डेली कम से कम वन टू टू थाउजेंड तक का प्रॉफिट बनाना चाहते हो तो आप हमारा प्रीमियम टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हो। तो देखिए, ये जो हमारा टेलीग्राम है ये पब्लिक है, जहाँ पे आपको सारी न्यूज़, सारी अपडेट मिलती जाएंगी, साथ में कुछ इन्फॉर्मेशन रहेगी तो भी मैं यहाँ पे अपलोड कर दूंगी। तो इसकी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगी। और देखिए, एमएन ग्रुप प्रीमियम जो है, जिसकी फीस है सिर्फ फोर थाउजेंड पर मंथ, जहाँ पे आपको निफ्टी bank nifty इंडेक्स के ऑप्शंस कॉल्स मिलते हैं, स्टॉक्स इन्वेस्टमेंट में आपके हेल्प हो जाती है, यहाँ पे आपको fix stop loss and target मिलता है। तो देखिए, आपको यहाँ पे इंपॉर्टेंट कॉल्स मिलते हैं और सारे के सारे प्रॉफिटेबल होते हैं। एक हाथ दूसरा नॉन प्रॉफिटेबल होता है, लेकिन बाकी के जो कॉल्स है उसमें उसका प्रॉफिट कवर हो जाता है। तो आज देखिए bank nifty ने क्या परफॉर्मेंस दी है। निफ्टी ने भी बहुत ही बढ़िया परफॉर्मेंस दी है। कल निफ्टी के लिए मैंने एक कॉल सजेस्ट किया था पोजिशनल के लिए, और आज अगर उसकी प्राइस देखें तो भाई जिन्होंने भी ज़्यादा लॉट्स लिए हैं कम से कम थर्टी टू फोर्टी थाउजेंड तक का प्रॉफिट उनका हो चुका है। और यहाँ पे आपको लाइव मार्केट में सपोर्ट भी मिलता है, ताकि अगर आपकी कुछ अलग क्वेरी हो तो आपको हेल्प हो सके कि उसमें से बाहर निकल निकलिया जाए। तो अभी अगर देखें यहाँ पे तो आज का प्रॉफिट का स्क्रीनशॉट है मेंबर्स का, जिन्होंने भी स्मॉल क्वांटिटी में ट्रेड किया है उनका ये प्रॉफिट का स्क्रीनशॉट है। और यहाँ पे आपको मिनिमम दिन का डेढ़ हजार रुपया प्रॉफिट तो होता ही है, अगर आप बिगिनर भी हो तो भी। तो आज के सारे के सारे ट्रेड प्रॉफिटेबल रहे हैं। तो अगर आप ये प्रीमियम ग्रुप ज्वाइन करना चाहते हो तो आपको इस यूपीआई आईडी पे अपना पेमेंट सेंड करना है, या फिर ये क्यूआर कोड स्कैन करके आप पैसे भेज सकते हो। अगर पेमेंट के लिए कुछ इशू आ रहा है तो आप मुझे इस मेल आईडी पे मेल कर दो, मैं आपका इशू सॉल्व कर दूंगी। तो आज ही प्रीमियम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिएगा ताकि अगर सीट्स अगर फुल हो जाते हैं तो मैं एंट्री क्लोज कर दूंगी। सो, जल्दी से जल्दी ये प्रीमियम ग्रुप ज्वाइन कर लो, आपको प्रॉफिटेबल रहेगा। तो अभी चालू करते हैं bank nifty का एनालिसिस और अभी तक bank nifty की क्लोजिंग नहीं आई है, अभी दो बजने वाले हैं और मैंने लाइव मार्केट में ही जानबूझ के चालू कर दिया है ताकि हमें पता चले कि यहाँ से आगे मार्केट का मूवमेंट क्या हो सकता है। तो अभी अगर हम लोग देखें मार्केट 36,590 600 के आसपास चल रहा है। पूरे दिन की अगर बात करें तो देखिए first of all bank Nifty हमें 300-400 पॉइंट्स नीचे गिरकर ट्रेड करता हुआ दिखाई दिया। 36,558 के पास निफ्टी बैंक ने ओपनिंग की थी, वहां से निफ्टी बैंक ने अगर हम लोग देखें तो गिरावट हमें दिखाई थी 36,150 160 के तरफ। और किसी ने तो मुझे पूछा था मेंबर्स में से कि यहाँ से bank nifty की हम लोग पी ले सकते हैं कि नहीं, और तभी bank Nifty अराउंड 36,250 280 के आसपास चल रहा था। तो मैंने ये भी कहा था कि आप यहाँ से ले सकते हो, अपसाइड के लिए 300 का एसएल रखिएगा और डाउन साइड के लिए 150 तक का ही टारगेट रखिएगा, उससे नीचे अभी फिलहाल नहीं जाना है। तो अगर हम लोग देखें तो 150 160 के सपोर्ट से निफ्टी बैंक ने जो बाउंस लिया है, हाई कहाँ पे किया तो 36,680 तक निफ्टी बैंक आज हमें बढ़ता हुआ दिखाई दिया है। अभी ट्राई किया था 36,700 के ऊपर जाने के लिए। फर्स्ट ऑफ ऑल बात करें तो 36,400 450 के पास एक रेजिस्टेंस था जो सक्सेसफुली निफ्टी बैंक ने पार कर लिया बहुत टाइम के बाद, और ऊपर जाके 36,700 को टच करने वाला था लेकिन नहीं हो पाया। और अभी अगर देखें फिर से तो फिर से हमें कंसोलिडेशन दिख रहा है, यानी कि मार्केट फुल तैयारी में है कि यहां से हम लोग ऑल टाइम हाइज की तरफ जाएंगे ही जाएंगे। लेकिन थोड़ा हमें यहाँ पे केयरफुली ट्रेड करना होगा क्योंकि अभी देखिए मार्केट जितना ऊपर उठता है उतना करेक्शन या फिर कंसोलिडेशन भी देखने को मिलता है। तो अभी मार्केट फिलहाल 36,540 के पास चल रहा है। अभी अगर देखें तो हमें गिरावट दिख रही है, 15 मिनट्स कैंडलस्टिक पैटर्न चार्ट है। तो अभी अगर निफ्टी बैंक हमें 36,500 के नीचे की क्लोजिंग दे देता है आज, तो यहां से नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन में निफ्टी बैंक हमें फिर से 350 एंड 36,080 का लेवल टेस्ट करता हुआ दिखाई दे सकता है।
उसके बाद में अगर बात करें तो अभी देखिए दो बजने वाले हैं, तो नेक्स्ट 15 मिनट्स में निफ्टी बैंक 580 के अबाव भी चला जाता है और पॉजिटिव ट्रेड कर रहा है, तो यहाँ से 36,700 तोड़ने के पूरे के पूरे चांसेस बने हुए हैं निफ्टी बैंक के। तो आज निफ्टी बैंक तो फुल तैयारी में दिख रहा है 36,700 को पार करने के, लेकिन इंपॉर्टेंट रहेगा कि 580 590 के ऊपर पॉजिटिव कम से कम 15 मिनट्स की दो कैंडल्स तो बने, ताकि हमें यहाँ पे निफ्टी बैंक 36,700 and 750 max to max 750 760 तक हमें जाता हुआ दिखाई दे सकता है। और डाउन साइड के लिए 36,350 एंड 300 के जोन में। तो अभी एक बार ऑप्शन चेन डेटा अगर देखें निफ्टी बैंक का, तो मेरे सामने निफ्टी बैंक का ऑप्शन चेन डेटा है। तो अभी प्राइस चल रही है 36,530 की। सो 36,500 की बात करें तो कॉल साइड में 82,000 का ओपन इंटरेस्ट है, वही सामने 96,000 का ओपन इंटरेस्ट बना हुआ है, यानी कि 500 के पास सपोर्ट तो है। तो अगर 500 आता है तो यहाँ से बाउंस तो लेगा। वही अगर देखें कॉल राइटिंग तो 9000 की कॉल राइटिंग है, वही सामने देखिए डबल है, 18,000 तक की कॉल राइटिंग, पुट राइटिंग हमें यहाँ पे दिख रही है, यानी कि निफ्टी बैंक ने 36,500 के ऊपर बेस बनाया हुआ है। अगर यहाँ पे 36,500 से नीचे मार्केट फिसलता है तो कहाँ तक जा सकता है, तो देखिए सेकेंड हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट 36,000 के ऊपर बना हुआ है। और अभी हम लोग देखें तो 36,100 150 तक निफ्टी बैंक ने लो किया था। तो अगर यहाँ पे क्लोजिंग बेसिस के ऊपर, जैसे मैंने चार्ट के ऊपर देख के कहा 500 के नीचे की क्लोजिंग मिलती है तो यहाँ से निफ्टी बैंक हमें 36,080 और 50 तक तो गिरता हुआ दिखाई दे सकता है। तो ये तो हो गई सपोर्ट की बात। अपसाइड के लिए रेजिस्टेंस कहाँ पे है, तो 37,000 का लेवल रेजिस्टेंस लेवल है, ये मैंने पहले भी बताया हुआ है। और कॉल साइड में देखिए 1 लाख का ओपन इंटरेस्ट बना हुआ है और 11,000 की हमें कॉल राइटिंग भी देखने को मिल रही है। तो 37,000 के पास हडल है और यहाँ पे आने के बाद फिर से एक बार ही निफ्टी बैंक हमें गिरावट जरूर दिखाएगा। तो यहाँ पे थोड़ा आप लोग केयरफुली ट्रेड कीजिएगा। अगर ऐसा नहीं मार्केट ऊपर चल रहा है इसका मतलब 37,000 को भी फट से पार कर लेगा, तो यहाँ पे थोड़ा कंसोलिडेशन होगा और उसके बाद में निफ्टी बैंक हमें 37,000 के ऊपर की क्लोजिंग देगा। अभी हमने जैसे बात की थी तो देखिए 500 तक निफ्टी बैंक गया, लेकिन फिर से एक बारी वहां से हमें रिवर्सल देखने को मिला, वहां से हमें एक बाउंस देखने को मिला। तो 500 के पास सपोर्ट तो बहुत ही बढ़िया है। तो अभी देखते हैं क्लोजिंग बेसिस के ऊपर निफ्टी बैंक ये होल्ड करता है कि नहीं, और अगर यहाँ से बाउंस दिखाना होगा तो 500 के सपोर्ट से ही हमें 700 और 750 के तरफ निफ्टी बैंक बाउंस दिखाएगा।
तो अभी निफ्टी बैंक की अगर सपोर्ट रेजिस्टेंस की बात करें नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन के लिए, तो फर्स्ट इंपॉर्टेंट लेवल रहेगा निफ्टी बैंक के लिए 36,510 का लेवल। अगर ये ब्रेक हो गया तो अभी निफ्टी बैंक हमें 36,450, 36,410 तक गिरता हुआ दिखेगा। अपसाइड की बात करें तो 36,580, 590 के ऊपर अगर सस्टेन कर लिया तो यहाँ से निफ्टी बैंक हमें फर्स्ट ऑफ ऑल 36,680 और 36,710 तक मूव दिखा सकता है। तो ये इंपॉर्टेंट सपोर्ट रेजिस्टेंस के लेवल्स हैं निफ्टी बैंक के लिए। तो जो भी लेवल्स बताए हैं अपने चार्ट के ऊपर मार्क कीजिएगा, आपको ट्रेडिंग के वक्त डेफिनेटली हेल्पफुल होगा। और कुछ भी डाउट रहेगा तो आप मुझे पूछ सकते हो, मैं आपको आंसर कर दूंगी। तो अभी आज के लिए इस वीडियो के लिए बस इतना ही था। अगर वीडियो अच्छा लगा होगा तो एक लाइक जरूर कर देना। वीडियो अगर बहुत ज़्यादा अच्छा लगा है तो शेयर कर देना अपने फ्रेंड्स फैमिली के साथ, जिनको भी ये वीडियो यूजफुल है उन सबके साथ इस वीडियो को ज़रूर शेयर करना और उन सबको कहना इस चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए। So thank you very much for watching this video. मैं मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, take care and trade carefully.